दोस्तों नमस्कार, पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था किस तरीके से आप चेक कर सकते हैं अपना pan card को कि आपका pan card आपके आधार कार्ड से लिंक है या नहीं। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जिनका pan card आप आपके आधार कार्ड से लिंक नहीं है उसको आप किस तरीके से लिंक कर सकते हैं और किस तरीके से आप उसकी पेमेंट कटवा सकते हैं अपने क्रेडिट कार्ड से, डेबिट कार्ड से या नेट बैंकिंग के माध्यम से। वीडियो में step by step सारी चीज़ें बताएंगे, वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा ताकि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो सकें कि आपको कैसे कैसे स्टेप्स फॉलो करने हैं और किस तरीके से आपका आधार कार्ड आपके pan card से आसानी से लिंक आप कर सकते हैं घर बैठे बैठे बिना कहीं जाए। जब तक पेज लोडिंग हो रहा है आपको नेक्स्ट पेज का इंतज़ार करना है और वीडियो में लास्ट तक बने रहना है। इस पेज को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, ना ही इस पेज को रिफ़्रेश करना है, क्योंकि pan card income tax की जो साइट है वो काफ़ी ज़्यादा इस समय उस पर लोड है, क्योंकि काफ़ी सारे लोग एक साथ लॉगिन हो रखे हैं, इसकी वजह से दिक्कत आ रही है। ठीक है, आप आ जाएंगे ऑफिशियल पेज पर। यहाँ पर आने के बाद आपको अपना परमानेंट अकाउंट नंबर यानी कि पैन नंबर आपको यहाँ पर फिल करना है। जो भी आपका पैन नंबर हो वो आपको यहाँ पर डाल देना है ऊपर वाले कॉलम में। और जब आप पैन नंबर डाल देंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा ध्यान से देखना है, पैन नंबर सही से डालना है, बिल्कुल भी कोई मिस्टेक नहीं करनी है। और जो pan card आपका है, जिस भी व्यक्ति का pan card है, उसी का ही आधार कार्ड नीचे वाले बॉक्स में आधार नंबर भी आपको डाल देना है। ठीक है, तो आपको ये भी सारी चीज़ें बहुत ही केयरफुली करनी है, क्योंकि अगर एक बार भी रॉन्ग डिटेल चली गई तो बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि e filing side income tax की साइड पर प्रॉपर डेटा जा रहा है इस समय पर। और देखिए यहाँ पर आपको लिंक आधार स्टेटस पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको दिखेगा कि पैन नॉट लिंक, तो आपको इसी पर क्लिक कर देना है और आपका दोबारा से जो पेज ओपन होगा उसमें दोबारा से आपका पैन और आधार नंबर मांगेगा। तो आप ये मत सोचिएगा कि वो पैन नंबर आधार डाला था तो ये पता नहीं क्या हो गया, दोबारा क्यों आ गया। आपको दोबारा से री वेरीफाई करना है और दोबारा से अपना पैन नंबर और आधार नंबर इस कॉलम में डाल देना है। और डालने के बाद दोबारा से लिंक का ऑप्शन जो आएगा नीचे राइट साइड में, आपको उस पर क्लिक कर देना है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर हमने अपना आधार कार्ड और pan card डाल दिया है। मैं आपको वैलिडेट पर क्लिक करके दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ पर आपको कंटिन्यू टू पे पर क्लिक करके और दोबारा से अब यहाँ पर री वेरीफाई करने के लिए आपका pan card नंबर मांगेगा, तो आपको दोनों कॉलम में पैन नंबर यहाँ पर मेंशन कर देना है, यानी कि डाल देना है। पैन नंबर यहाँ पर आप शो नहीं करेगा कि क्या आप डाल रहे हो, तो आपको बहुत आराम से कीबोर्ड में देख करके सब कैप्स लॉक ऑन करके अच्छे से डाल देना है, ठीक है। ये डालने के बाद आपके आधार कार्ड पर जो मोबाइल नंबर लिंक होगा वो मोबाइल नंबर आपको नीचे वाले कॉलम में डाल देना है, क्योंकि ये इसका एक ओटीपी जाएगा जो कि वेरीफाई करेगा कि आपका आधार भी आपके मोबाइल नंबर से लिंक है या नहीं। इसको आप कंटिन्यू कर देंगे और कंटिन्यू करने के बाद ही आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा जो आपको यहाँ पर मेंशन कर देना है, ठीक है दोस्तों। मैं अभी देख लेता हूँ कि मेरे मोबाइल पर ओटीपी आया है या नहीं आया है। तो कभी-कभी सर्वर इशू की वजह से बहुत ही देर में आ रहा है, लेकिन मेरे पास ओटीपी इस समय आ चुका है। तो मैं यहाँ पर उस ओटीपी को मेंशन कर दूंगा। और ओटीपी आपको पता होगा, देखिए ओटीपी एक ऐसा वर्ड है, वन टाइम पासवर्ड, जो कि आपको किसी को भी शेयर नहीं करना होगा। सिर्फ आप जान परिचय वालों को ही ओटीपी बताइए या फिर खुद से करेंगे तो अपने आप ही ओटीपी इसमें डालिए। अगर कोई आपके पास अदर कॉल आती है कि आपको ओटीपी बता दीजिए, आपका pan card आधार कार्ड से लिंक होने के लिए कॉल आई है, तो आपको किसी को भी ओटीपी शेयर नहीं करना है जब तक कि आप पूरी तरह से ना ये जान लें कि आपका ही बंदा है ये या फिर आपका ही कोई परिचित है, ठीक है दोस्तों। क्योंकि काफ़ी सारे ऑनलाइन फ्रॉड्स हो रहे हैं और इसके भी काफ़ी फ्रॉड्स कॉल अब आने स्टार्ट हो गए हैं। तो यहाँ पर मैंने ओटीपी डाल दिया है और कंटिन्यू पर क्लिक कर दिया है। कंटिन्यू पे क्लिक करते देखिए you have successfully verify through mobile OTP यहाँ पर लिखा आ जाएगा। आपको करना है कंटिन्यू और कंटिन्यू करने के बाद आपका आगे का जो प्रोसेस है वो आपको यहाँ पर डिस्प्ले पे शो हो जाएगा। पेज लोडिंग होने के बाद देखिए यहाँ पे एक एरर आ गया, इसको हम हटा देंगे। ये एरर साइड में आ रहा था, लेकिन अब आप करेंगे तो आपको ये एरर नहीं आएगा, क्योंकि इस एरर की पहले दिक्कत बहुत ज़्यादा आ रही थी। इसके बाद पेज खुलेगा आपका सीधा एग्री टू पेमेंट करने का। ये कंडीशन है, आपको पढ़नी हो पढ़ सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको सबमिट टू बैंक पर क्लिक कर देना है, ठीक है दोस्तों। पेमेंट पर क्लिक करने के बाद आपको देखिए यहाँ पर कॉलम खुल जाएगा। एक हज़ार रुपये की जो फीस है वो आपको यहाँ पर शो होने लगेगी। उसके बाद आपको यहाँ पर अपना एंटर मोबाइल नंबर करना है, जो आपका मोबाइल नंबर आधार कार्ड में लिंक है वो आपको यहाँ पर डाल देना है। साथ ही साथ यहाँ पर एक ईमेल आईडी है जो कि ऑप्शनल है, बट आपको यहाँ पर कोई ना कोई ईमेल आईडी डाल देनी है, चाहे वो अपनी डाल दीजिए चाहे किसी की भी डाल दीजिए, लेकिन ईमेल आईडी एक्टिव होनी चाहिए जो भी आप यहाँ पर मेंशन करोगे, ठीक है। और जो यहाँ पर आपको कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है वो कैप्चा कोड भी आपको यहाँ पर फिल कर देना है। और इसके बाद करना है पे नाउ. जब आप पे नाउ पे क्लिक कर देंगे तो आपके सामने एक डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा, जहाँ पर आपको अपना card number, expiry date, CVV और कार्ड होल्डर नेम, ये सारी डिटेल आपको इस कॉलम में फिल कर देनी है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको step by step I hope so समझ में आ रही होंगी। अगर video अच्छी लगे तो video को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकॉन दबा के चैनल सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। देखिए कार्ड डिटेल डालने के बाद यहाँ पर आपके मोबाइल पर एक ओटीपी जाएगा जो कि पेमेंट के लिए जाएगा, तो आपको वो ओटीपी यहाँ पर मेंशन करके सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे आपकी पेमेंट वेरीफाई होने के लिए पोर्टल पर जाएगी और आपकी अमाउंट हज़ार रुपये जो है वो डिटेक्ट होके आपकी फ़ीस यहाँ पर कंफर्म हो जाएगी। देख लेते हैं यहाँ पर फ़ीस कटने वाली है और देखिए फ़ीस कटने के बाद आप दोबारा से उसी साइट पर ऑटोमेटिक आ जाएंगे और यहाँ पर आपका कंफर्मेशन भी आ जाएगा कि आपकी फ़ीस, देखिए यहाँ पर the challan payment is successful, आपकी जो पेमेंट है वो यहाँ पर वेरीफाइड हो चुकी है। अब आपको कुछ देर इंतज़ार करना होगा और यहाँ पर इसको तो डाउनलोड करके रख ही लेना है अपने पास और ये जैसे ही पेमेंट वहाँ से वेरीफाई हो जाएगी, वेरीफाई होने के बाद आपको दो से तीन दिन बाद दोबारा से लॉगिन करना है इसी वेबसाइट को और वेबसाइट को लॉगिन करने के बाद आपको दोबारा से अपनी डिटेल डाल के इसको दोबारा से करना है। लिंक पर क्लिक करेंगे और लिंक पर क्लिक करने के बाद आपका pan card आपके आधार कार्ड से लिंक हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, I hope so आप सभी को video अच्छी लगी होगी और अगर कोई भी डाउट आपको हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं और पूछ सकते हैं, आपको रिप्लाई उसका मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, इस तरीके की video और भी आपको हमारे चैनल पर मिल जाएंगी, तो आप हमारे चैनल पे लगातार बने रहिए और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और मिलेंगे हम आपको अगली video में एक नई लेटेस्ट जानकारी।